Hello everyone and welcome back to Gaming Side. और गाइस कैसे हो आप सब लोग? Farming Simulator 25 की एक और वीडियो में आप सबका welcome है। गाइस जो दो सीक्रेट क्रॉप्स थी जिनके ऊपर क्वेश्चन मार्क्स थे, उनमें से एक तो मैंने पिछली वीडियो में रिवील कर दी थी कि कौन सी न्यू क्रॉप आने वाली है। एंड फॉर्चुनेटली जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने दूसरी क्रॉप भी जो है वो रिवील कर दी है। सो, जो दो गुप्त किस्म की क्रॉप्स थी Farming Simulator 25 में, वो दोनों की दोनों रिवील हो चुकी हैं। तो पीस के रिलेटेड हमने जाना था पिछली वीडियो में, और आज हम न्यू क्रॉप के मुतल्लिक जानेंगे कि कौन सी और कौन सी जो है वो new crop Farming Simulator 25 में आने वाली है। सो, जो अगली जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने नई क्रॉप जो है वो रिवील करी है वो है Green Beans. तो ये फलियों टाइप से कोई सब्ज़ी सब्ज़ी ही है मेरे ख्याल से, तो Green Beans है ये। और ये ऑब्वियसली एडिबल है, आप इसको खानों में डिफरेंट तरीके से जो है वो पका सकते हैं। I believe शायद ये लोबिया भी हो सकता है, बट I don't know कि Green Beans है क्या एग्जैक्टली। तो you know आपको पता ही है कि ज़्यादातर हमारे जो है वो इंग्लिश में नेम्स यूज़ नहीं होते वेजिटेबल्स के, तो I have no idea Green Beans के मतलब मुझे ज़्यादा नहीं पता। मैं भी रिसर्च करूँगा तो शायद ये जानी पहचानी कोई चीज़ निकले, बट फ़िलहाल हम इसको Green Beans ही बोलेंगे। और ये एक फली नुमा जो है वो क्रॉप है, और जिसके अंदर बेसिकली फलियाँ होती हैं, फलियों के अंदर जो है वो सीड्स होते हैं, वो सीड्स ही जो है वो आप कुक करोगे अपने डिफरेंट मील्स में। So according to Giant Software हम इनको जो है वो उबाल सकते हैं, स्टीम कर सकते हैं, फ्राई कर सकते हैं, बेक कर सकते हैं, रोस्ट कर सकते हैं। हम इनको डिफरेंट तरीके से जो है वो खा सकते हैं। जबकि अगर हम क्रॉप की अपनी की बात करें तो जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने हमारे साथ जो है वो कुछ मेटा डाटा जो है वो शेयर किया है, तो वो मैं आप लोगों के साथ हस्ब साबिक जो है वो शेयर कर देता हूँ। तो सबसे पहले गाइस हम लोग बात करते हैं कि अगर आप सीजन्स के अकॉर्डिंग खेलेंगे तो कौन से टाइम पे आप लोग ये क्रॉप जो है वो प्लांट कर पाओगे। सो, जो इसका प्लांटिंग टाइम है वो अप्रैल से लेके जून के दरमियान दरमियान है, यानी कि आप अप्रैल से लेके जून के दरमियान इसको कहीं भी किसी भी टाइम पे जो है वो प्लांट कर सकते हैं। इसको प्लांट करने के लिए आपको जो है वो 280 लीटर सीड चाहिए पर हेक्टर के लिए, यानी कि एक हेक्टर के ऊपर 280 लीटर सीड जो है वो इसका यूज़ होगा। जबकि जब आप इसको हार्वेस्ट करोगे अच्छे से ख्याल रखा हुआ होगा, वीड्स वगैरह रिमूव की होंगी, फर्टिलाइज़ की हुई हुई होगी, तो जब आप इसको हार्वेस्ट करोगे तो आपको पर हेक्टर से जो इसका यील्ड मिलेगा वो है 13,950 लीटर। जबकि गेम की डिफ़िकल्टी के ऊपर डिपेंड करते हुए इसकी मुख्तलिफ प्राइस हो सकती है, बट जो इजी डिफ़िकल्टी है उसके ऊपर आपको जो इस क्रॉप की प्राइस मिलेगी वो होने वाली है 2160 डॉलर्स पर थाउजेंड लीटर। ठीक है, तो ये इसका जो है वो प्रोसीजर है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये हार्वेस्ट किस टाइम पे होगी। तो आप इसको अगस्त से लेके नवंबर के दरमियान दरमियान कहीं पे भी इस क्रॉप को जो है वो हार्वेस्ट कर सकते हो। डिपेंड करता है कि आपने in the first place plant किस मंथ में की थी। अगर तो आपने अप्रैल में प्लांट की थी तो आप अगस्त में हार्वेस्ट कर सकते हो, अगर जून में प्लांट करी थी तो आप नवंबर में हार्वेस्ट करोगे। अब मैं इसके आपको गाइस दिखाता हूँ डिफरेंट किस्म के ग्रोथ स्टेज।
तो आप लोगों के सामने जो है वो यहाँ पे स्क्रीनशॉट चल रहे हैं, आप लोग देख सकते हो कि जो डिफरेंट इसके स्क्रीनशॉट्स हैं ग्रोथ स्टेज के, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फिर उसके बाद हार्वेस्टेड और फिर विथर्ड भी। अगर आप ऑब्वियसली इसको टाइम पे रहते हुए हार्वेस्ट नहीं करोगे तो ये अगेन जो है वो क्रॉप विथर्ड हो सकती है। Now guys एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि इसको हम हार्वेस्ट कैसे करेंगे। तो इसको भी अगेन हार्वेस्ट करने के लिए एक स्पेशलाइज्ड किस्म की हार्वेस्टर चाहिए होगी, जो कि अगेन एक दफ़ा फिर से ऑक्सबो की तरफ से है और इस हार्वेस्टर का नाम होने वाला है B P two one four zero E. और लगता है कि इस दफ़ा Farming Simulator 25 में ऑक्सबो ब्रांड जो है वो काफ़ी मेजर रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि अब हमने देख लिया है कि टोटल तीन क्रॉप्स ऐसी हो चुकी हैं जिनको हम जो है वो ऑक्सबो की मशीनरी यूज़ करते हुए हार्वेस्ट करेंगे। सो मतलब ऑक्सबो के ऊपर हमें काफ़ी ज़्यादा रिलाई करना पड़ेगा। सो यहाँ पे डिफरेंट स्क्रीनशॉट्स हार्वेस्टिंग के भी हैं, प्लांटिंग के भी हैं, सोइंग के भी हैं, तो जितने भी किस्म के स्क्रीनशॉट हैं वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे गाइस इस वीडियो में शेयर कर देता हूँ। तो I hope कि आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, ये वीडियो पसंद आई होगी। Farming Simulator 25 के रिलेटेड मज़ीद कंटेंट देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Bye bye.